लाइफ में दो चीगों की बीच में डिसाइड करने मेरी हमेशा फट जाती है एक कौन सी प्लेट में जादा में गिये और नमबर दो कौन सा OTT शो देखा जाए इस अफते भी कुछ ऐसी दूबीत आ गई एक तरफ सा अर्षद वारसी कासूर सीजन टू और दूसी तरफ सा करिश्मत अन्ना का स्कूप मैंने बाइसाब इसको डिसाइड करने कि सबसे साइन्टिफिक सबसे लॉजिकल सबसे पोटेंट हथियार आजमाया मैंने बोला अकडवकड़ बंबे वो सी नबबे पूरे सौ म में लागा धागा सल्वार में के भागा और इसके बाद जो में सुई अटकी वो अटकी स्कूप पर जो कि मैंने देगा और अगले पांच पॉइंट में आपको बताऊंगा मुझे वो शोग कैसा लगा और क्यों बिकास आयम सेंट और यूर वाचिंग हंसल मेता साब को जब से रेलाइज हुआ है कि राजकुमार राओ के इलावा भी सिन्वा बन सकता है बाई साब OTT जगात के MPP बनके घुम रहे हैं वो पहरों निकाला स्कैम 1992 और अब स्कूप और दोनों ही बहुत ही बड़ीया शो थे मैं बज इतना कहना जाएंगा मेता सा कि और सबसे पहले डिसकर्स करते हैं पॉइंट नमबर याने की प्लॉट अफ द शो शो का प्लॉट यह है बाई साब कि 2011 का मुंबई है अब 2011 का मुंबई के पाथ तुमे से एक ही चीज निमाग में आती है यही तो दिक्कत है गंबीर का 97 नहीं आता ता कि दीको तब ही तो इस तने इज नाम के अख़बार में काम करती हैं कभी भाईज़ा वो कोई बहुत बड़ी-बड़ी स्टोरी ब्रेक कर रही है तो कभी राजन जैसे बड़े डॉंस का इंटर्व्यू ले रही है और रही सब की चलते हो साथ साल में अपने निउस्पेपर की डेपीटी ब्य दूरोचीफ बन जाती है और जैसे कि हमेशाद होता चला है जैसे ही कोई और सुक्सेस्फफल होती है उसके आदे मेल चूती है कली एक ही बात बोलने लगते है इस पूरे क्यारक्टर असासिनेशन, लोगों की सेक्शूल अडवांसे, सिंगल मदर होने की स्टिगमा से लड हो जाता है उस मुअनर के बाद कैसे जागरती पाठक अपने आपसे डील करती है और एक लीकल बैटन फस जाती है और उस से निकलकर आती है इसके ओपर पूरा का पूरा plata plot है, plot की बात करा रहा है तो plot अपने आप में बहुत इंटरेसिंग है because ये एक real life story है मतलब कभी वो एक courtroom drama बन जाता है कभी वो एक family drama बन जाता है कभी जो है वो एक political drama बन जाता है और इसके साथ साथ जो पूरा का पूरा media और gender का discourse है वो मुझे काफी अच्छा लगा So for the plot, तेस थंडर Welcome to the performances of the show अब बहुत कम ऐसा बोलने को मिलता है इसलिए मुँ में अलड़ी अच्पटाट हो रही है कि भाई साथ सारी की सारी performance अच्छा बढ़ी है इस चीज़ के अंदर undoubtedly करिश्मत तन्ना ने अपने career का best काम किया she is so very convincing as जागरती पाठक और उनको देख के काफी मजा आया है लेकिन भाई हैरान तुम्हें कुछ और देखकर हुआ Bradley को धड़ादार छक्के मारने वाले Harman Bhaveja भी इस चो के अंदर और वो प्ले करने कॉप का character मैंने का भाई चच्चा ही किस line में आदा है लेकिन भाई ताब जिस भी line में आये है बहुत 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 भीतरी नवी पर्फॉर्मंस करी Harman Bhaveja ने भी He looks very convincing as his character and I am very very surprised कि इतना बड़े उने परफॉर्मंस दिये Zishan Ayoub तो हैं कमाल के actor उनोंने भी बहुत अची परफॉर्मंस दिये लेकिन आप यहाँ पार मैं का इंडिविजुली एक्टर्स के नाम लेने बैठ गया तो शाम तो यहीं हो जाएगी उसके बाद मैं जाओंगा कब भागी खेल दावाशा करने के लिए One of the best things I felt about this show was its very straightforward no-nonsense narrative. Unnecessarily narrative और complicate करने कोशिट नहीं की गई है एक सीधा सादा linear narrative चल रहा है which makes it a very easy watch. It's easy to follow the characters, it's easy to follow the story. Another thing I loved about the direction was that it was not trying to copy a formula. I always realize that filmmakers do the same thing as you go to KFC. You know, you have to order one zinger, burger, two piece, hot and crispy. That's why I didn't try it. That's why I had such a big fan of KFC. I had to give money to my mother. Fair, the point was that he hasn't tried to replicate the formula of scam 1992 और वैसा ही शो बनाने कोशिच नहीं करी है. एक अलग narrative बनाया है, एक बहुत straightforward narrative बनाया है which I thought worked very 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 well for the show. Point number 4, the run time of the show. Again, कुछ-कुछ episodes एक एगंडे के हो जाते हैं और आपको लगता है कि यार शायद काने जल्दी थोड़ी आगे बढ़े. कुछ-कुछ discourse जो family के ओपर है, कुछ-कुछ discourse जो इनकी personal life के ओपर है, वो थोड़े से unnecessary लगते हैं, तो बाद मुझे लगता है कि अगर थोड़ा तो show को और concise कर दिया जाता, तो show और impactful होता. अब यह मैं अपने आपके बारे में भी कभी-कभी सोचता हूँ, कि मैं हर बार यही point क्यों बोलता हूँ, वो तो इसलिए है भाई साब कि हमारे attention span चोटे हो गए, 15 second की real लेखते हैं, 15 second का pawn लेखते हैं, उसके इलावा कुछ समझ भी नहाता है हमारे कुछ. Point No.5, The Music of the Show. Scam 1992 में भी music के उपर बहुत अच्छा काम करा गया था, और यहां पर भी music के उपर काफी अच्छा काम करा गया है. So overall मुझे लगता है कि एक काफी बढ़िया शो बनकर निकल कर आता है, और मैं देना चाहूंगा इस शो को 4 stars out of 5, इकलोसी चीज़ जहां मुझे लगती है कि थोड़ा सा run time कम के जा सकता था, otherwise एक बहुत बढ़िया ड्रामा निकल कर आया है, आप भी देखिए अपने family को भी दिखाईए, overall मेरी तरफ से 400 out of 5, बागी लगता है अगर बढ़िया लगाओ तो like, comment, share, subscribe कर तो मज़ा आजाएगा, नहीं कर दो कियो तो आप तो आदत सी है मुझे को